Jaipur के जवाहर नगर इलाके में करीबन 8:15 बजे ये बिल्डिंग जो है आप देख सकते हैं ये गिर गई और इसके गिरने से आसपास के कई इमारतों को नुकसान पहुंचने की बात कही जा रही थी। आप देख सकते हैं किस तरह से इस समय मलबा जो है वो हटाया जा रहा है। स्थानीय लोगों का मानना है कि अंदर फिलहाल कोई दबे हुए होने की सूचना नहीं है। हालांकि कई अधिकारियों का मानना है कि जब तक मलबा साफ नहीं हो जाता तब तक पुख्ता तौर पर यह कहना कठिन है कि इमारत के अंदर उस समय जब बिल्डिंग गिर रही थी तब कोई मौजूद था या नहीं। आप देख सकते हैं कई जेसीबी की मशीनें जो हैं वो इस समय मलबा हटाने में लगी हुई हैं। कई एसडीआरएफ की, सिविल डिफेंस की टीम्स यहाँ पर मौजूद हैं। कैमरा पर्सन एक बार पैन करके दिखाएं कि किस तरह से यहाँ पर एसडीआरएफ के जो लोग हैं वो आए हुए हैं। जो यहाँ से मलबा हटाने का जो काम है वो चल रहा है। एम्बुलेंस यहाँ पर मौजूद है, पुलिस के अधिकारियों की यहाँ पर तैनाती है इस समय। और ये घटना जब हुई तब यहाँ पर काफी रश था। आज गुरुवार का दिन है। आज जब जिस समय ये बिल्डिंग गिरी आसपास के लोग जो हैं जो यहाँ पर इकट्ठे हो गए। एक बार आप कैमरा पर्सन दिखाएं कि किस तरह से यहाँ पर काफी संख्या में लोग जो हैं वो बाहर निकले हुए हैं और पूरा जो इमारत का जो मलबा है वो हटाने का काम जारी है। अब तक की जो मिली सूचना है उसके मुताबिक कोई भी व्यक्ति अंदर मलबे के नीचे नहीं दबा हुआ है। हालांकि जो प्रशासन है, जो यहाँ पर अधिकारी पहुंचे हुए हैं, उनका मानना है कि जब तक मलबा नहीं हटा लिया जाता तब तक कहना मुश्किल है पूरी तरह से कि कोई व्यक्ति उस समय बिल्डिंग में था या नहीं जब ये इमारत गिरी। पर आप देख सकते हैं किस तरह से भारी संख्या में पुलिस के लोग यहाँ पर आए हुए हैं, पुलिस अधिकारी यहाँ पहुंचे हुए हैं। सर, किसी के दबे हुए होने की सूचना है क्या?
बता दिया था ना पहले भी आपको, नहीं अभी तो तक ऐसे नहीं है।
और सर, कब तक ये मलबा हटाने का काम आपके हिसाब से पूरा हो जाएगा?
मशीनें जेसीबी लगा रखी है, अभी तो कार्य तेजी से चल रहा है, प्रयास कर रहे हैं जल्दी से जल्दी इसको साफ किया जाए।
कार्य तेजी से चल रहा है इनके मुताबिक और काम जो है ये मलबा जो है उम्मीद है कि सुबह तक ये मलबा हटा लिया जाएगा। यहाँ पर स्थानीय प्रशासन के पुलिस के लोग, अधिकारी यहाँ पर मौजूद हैं और पूरा जो मलबा हटाने का काम है वो इस समय जोरों से चल रहा है। कैमरा पर्सन निखिल के साथ मैं देवंकुर वधावन, जयपुर।